JAMSHEDPUR के जुगसलाई विधानसभा क्षेत्र के बोड़ाम प्रखंड में इन दिनों ग्रामीणों को राशन के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है। राशन डीलर उत्तम कुमार मंडल के द्वारा लाभुकों के साथ अभद्र व्यवहार किया गया, जिसकी शिकायत लाभुकों ने BDO से की। ग्रामीणों का आरोप है कि माधोपुर पंचायत के जन वितरण प्रणाली दुकानदार उत्तम कुमार मंडल द्वारा लाभुकों को राशन नहीं दिया जा रहा है। जब ग्रामीण उनकी दुकान में पहुंच रहे हैं तो उनके साथ गाली गलौज, अभद्र व्यवहार किया जा रहा है। अपनी शिकायत लेकर ग्रामीण महिलाएं भाजपा नेता विमल बैठा के साथ बोड़ाम प्रखंड कार्यालय पहुंची और अपनी शिकायत से उन्हें अवगत कराया। महिलाओं ने बताया कि अनाज नहीं मिलने से भुखमरी की स्थिति उत्पन्न हो गई है। स्थिति भयावह होती जा रही है।
আমরা রেশন নিতে গেছি, তখন ডিলার আমাদের বাখান দিয়েছে। অনেক বা অনেক বাকিও আছে, দু মাসের একসঙ্গে ঠিপালেই আর এক মাসের বিলি করে। আমরাকে বলে যে আগে তোমরা দুবার ঠিপা মারো, নাহলে আর মাল আসবে না। এই বলে আমরা যাই, কিন্তু সেদিন গেছি, উয়ার মা বাবা অনেক বাখান দিয়েছে আমরাকে, যত দূর পারবি করবি যা, তো যতটা ইচ্ছা আছে আমরা মাল দিই নাই, আমাদের মেশিন খোলা নাই। কিন্তু এখন পরে ডাকতে এসছে, কাপড়ও দিচ্ছে আর রেশনও দিতে ডাকছে, কিন্তু আমরা এখন যাই না। আমরা বললো যত দূর পারবে করবে যাও।
दूसरी तरफ भाजपा नेता विमल बैठा ने कहा कि एक तरफ सरकार खुद को जल जंगल जमीन की सरकार बता रही है और राज्य में लूट खसोट मचा हुआ है। जमीन अतिक्रमण किया जा रहा है, जंगल काटे जा रहे हैं और अब ग्रामीणों को अनाज नहीं मिल रहा है। केंद्र सरकार द्वारा जो अनाज भेजा जा रहा है वह आधे रास्ते में ही गायब कर दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इसके बाद भी अगर सुनवाई नहीं हुई तो आगे उग्र आंदोलन किया जाएगा।
पूरा पूर्वी सिंहभूम में आज राशन के लिए लोग दर दर भटक रहे हैं। यहाँ पर यहाँ ये स्थिति है कि ग्रामीण क्षेत्रों में एमओ साहब भी नहीं बैठते हैं जब हम लोग आते हैं, क्योंकि जब उनका दिन होता है यहाँ बैठने का तो यहाँ तो नजारत रहते हैं, गायब रहते हैं। तो हम लोग शिकायत पब्लिक कहाँ किसको करेगा? अरे आखिर ये सरकार में हो क्या रहा है? गरीबों के लिए सरकार बनी है। बोला जाता है कि जल जंगल जमीन की सरकार बनी है, तो जल जंगल जमीन तो छिना गया, जंगल काट के आदमी बेच दे रहा है, जमीन बेच दे रहा है। आज गरीब आदमी को राशन मांगने के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है, अपना अधिकार मांगने के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है। आज हमारी महिलाओं के साथ में दुर्व्यवहार किया जा रहा है, जब वो चावल मांगने जा रही है तो उसको धुतकार के भगा दिया जा रहा है। ये इस सरकार में हो रहा है। हम लोग को कब तक इस तरह का शोषण करता रहेगा ये लोग? झारखंड में जिस प्रकार का ये बोड़ाम प्रखंड जो जुगसलाई विधानसभा में आता है और इस विधानसभा में लगातार महिलाओं के साथ में शोषण हो रहा है और इस प्रकार का घटना लगातार देखने मिल रहा है कि जब महिला चावल के लिए जा रहे हैं, राशन के लिए जा रहे हैं, तो उन्हें धुतकार का भगा दिया जा रहा है। ये हमारी बहन, हमारी माँ आज रोने की स्थिति में है, खाने का अनाज नहीं है घर में। तो प्रधानमंत्री चावल भी भेज रहे हैं, वो भी चावल गायब हो जा रहा है। तो यहाँ हो क्या रहा है? इस पे अगर जांच का विषय है, अगर जांच नहीं होता है तो भारतीय जनता पार्टी इस पे कड़ा से कड़ा कार्रवाई करने का और रोड पर सड़क पर उतरने का काम करेगा।
News Wing के लिए JAMSHEDPUR से गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।